हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट के बारे में जानकारी बताने वाला हूँ कि आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि दसवीं बारहवीं का एग्ज़ाम जो डेट था ना, जो ख़त्म हुआ शुरू से स्टार्टिंग, उसका डेट जो लिखा हुआ है, रिजल्ट का, रिजल्ट के लिए यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट डेट नहीं दिया है। तो एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट डेट नहीं दिया है कि आपका रिजल्ट कब आएगा। लेकिन जो डेट निकल के आया है ना, जो अफवाह के तौर पे जो सभी जगह मतलब फैल रहा है समझो, तो वो डेट निकल के आया है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो जो अफवाह है, डेट जो है वो है तीस अप्रैल, तीस अप्रैल, तीस अप्रैल। और ये कन्फर्म डेट भी हो सकता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इस वर्ष लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा के चुनाव के कारण पेपर जो चेकिंग का काम है वो जैसे ही आप लोगों का पेपर हुआ ना, तो पेपर चेकिंग का काम शुरू हो गया था और पेपर का चेकिंग का काम बहुत तेज़ी से हुआ है। और लोकसभा के चुनाव जो है वो छत्तीसगढ़ में तीन चरण में होने वाले हैं, दो चरण अप्रैल में है और एक चरण जो है वो मई में है, तो सात मई को है ना। तो इसी वजह से डिले ना हो, आप लोगों का जो रिजल्ट जो आने वाले हैं ना वो डिले ना हो, इसी वजह से पेपर चेकिंग जल्दी किया गया है। और तीस अप्रैल के डेट को आधिकारिक तौर पे तो हम नहीं कह सकते, ये एक अफवाह डेट है। अगर आ जाता है आपका रिजल्ट तो ये तीस अप्रैल को फिक्स आ जाएगा ना, एक दो दिन पहले हमें पूरा सूचना मिल जाएगा पेपर के थ्रू। पेपर, पेपर में बता दिया जाता है कि आपका रिजल्ट इस डेट को आने वाला है, तो एक दो दिन पहले ही बताया जाता है, एकदम मतलब दस दिन पंद्रह दिन पहले ऐसा नहीं बताते हैं, एक दो दिन पहले ही बताते हैं। तो ज़्यादातर चांस है कि आपका जो रिजल्ट है वो इसी डेट को आ सकता है, तीस अप्रैल को। अगर तीस अप्रैल को नहीं आता है तो दो डेट और निकल के आया है। अब दो डेट नहीं कहूँगा, एक ही डेट कहूँगा, दस मई, दस मई, ठीक है। चुनाव की वजह से डिले होगा, अगर तीस अप्रैल को नहीं आता है तो सात अप्रैल, सात मई को भी चुनाव है, तो सात मई को चुनाव है मतलब तीन से चार दिन तो ऐसे ही डिले हो जाएगा, क्योंकि चुनाव में आ, लोग जाते हैं फिर आते हैं, फिर बहुत सारे काम है, तो दो तीन दिन चार दिन ऐसे चला जाएगा, इसलिए उसके बीच में तो कोई भी डेट नहीं है। तो डेट कौन सा आया, दस मई। अब दस मई से पंद्रह मई के बीच, दस मई से पंद्रह मई के बीच ही आपका रिजल्ट आएगा। अगर तीस अप्रैल को नहीं आता है तब की बात है, तीस अप्रैल को नहीं आता है तब की बात है, आपका जो रिजल्ट है वो दस मई से पंद्रह मई को ही आपका रिजल्ट आएगा।